हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने यहाँ गार्डन में जो मेरे hibiscus के प्लांट लगे हुए हैं उन पे जो भी कुछ बीमारी होती है, जैसे यहाँ पे पत्तियाँ मुड़ जाती हैं, ये आप देख रहे हैं बिल्कुल थोड़ी थोड़ी मुड़ी हुई हैं पत्तियाँ, तो इनके लिए या buds नहीं आते या येलो कलर की पत्तियाँ हो जाती हैं या फिर पत्तियों में शाइनिंग नहीं आती। तो इसमें आप मैं एक दिखाऊंगी, इसको एक मिली बग्स लगता है। hibiscus पे सबसे ज़्यादा मिली बग्स का अटैक होता है और पत्तियों की शाइनिंग के लिए, buds ना आने के लिए, और buds नहीं आएंगे तो हमारी फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी नहीं होगी। आप देख रहे हैं मेरे यहाँ पत्तों पे कितनी शाइनिंग है, मैंने कोई पानी का छिड़काव नहीं किया हुआ, पत्तों पे शाइनिंग है। मैं ऐसा क्या फर्टिलाइज़र यूज़ करती हूँ कि मेरे यहाँ buds भी बहुत अच्छे बनते हैं और मिली बग्स का अटैक भी बहुत कम होता है। उससे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन दे दूँ कि आप मेरे चैनल को, green and easy channel को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि मेरा हौसला बने और मैं आगे से आगे वीडियो बना के आपको दिखाती रहूँ। चलिए मैं आपको वो घरेलू चीज़ जो हमारे सब किचन में होती है वो मैं आपको बना के दिखाती हूँ, उसकी रेशो के बारे में भी बताऊँगी तो उसके और उसके बाद मैं आपको उसकी update भी दूँगी, उसका रिजल्ट भी दिखाऊँगी। दो कप दो गिलास हमने पानी के ले लिए हैं और डेढ़ चम्मच हमने ये चाय की पत्ती ली है। इसको हम अच्छी तरह बॉयल कर लेंगे, इतना कर लेंगे कि हाफ वाटर रह जाए, हाफ पानी रह जाएगा। उसके बाद हम इसको ठंडा करने के बाद और फिर इसको छान लेंगे। चाय की पत्ती हमारी बॉयल हो चुकी है और इसको अब हम बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। अब हम देखते हैं ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है और उसके बाद हम छानते हैं। चाय की पत्ती में नाइट्रोजन की मात्रा होती है जो हमारे प्लांट्स के ये हमारे प्लांट्स को बढ़ोतरी देता है। इसमें एन पी के की मात्रा होने की वजह से ये हमारे प्लांट्स की सभी ज़रूरतों को पूरा करता है। और एक मैंने चाय की पत्ती को ये बॉयल की हुई है, इस चाय की पत्ती को मैंने वैसे ही सूखा डाल दिया था पानी में, तो उसमें मैंने इसको थोड़े सा सूरज की किरणों में रखा था, इसने भी अपना कलर चेंज कर दिया है पानी ने। तो मेरे हिसाब से ये तरीका भी बेस्ट है क्योंकि मैंने इसको भी यूज़ किया है अपने प्लांट्स में, इसने अच्छा रिजल्ट दिया, रिजल्ट इसने भी अच्छा दिया, पर इसका रिजल्ट बहुत ही बेस्ट निकला है। आप एक दिन के लिए आप अगर चाय की पत्ती कांच के गिलास में डाल के, बॉटल में डाल के अगर आप रख देते हैं तो वो भी अपना कलर चेंज कर लेती है।
फ्रेंड्स, जो ये चाय की पत्ती हमने छान कर ऊपरला मटेरियल निकाला है, इसको भी आप फेंके नहीं। वैसे तो इसमें हमने चीनी डाली नहीं, अगर हम चीनी डाल के अगर यूज़ करते हैं चाय बनाने के लिए तो उसको आप दो तीन बार सादे पानी में हिला के और सुखा भी सकते हैं। और वैसे भी अगर आप कंपोस्ट में डालना चाहें तो आप गिल्ली डाल सकते हैं। वैसे अगर आप प्लांट्स में अगर आप गिल्ली डालते हैं तो जब आप वाटरिंग करते हैं उस टाइम डालें, अदरवाइज़ ना डालें, क्योंकि इससे हमारे प्लांट्स को फंगस लगने का डर रहता है। तो ये छोटी छोटी बातें अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपके प्लांट्स में फंगस या मिली बग्स, ऐसे स्नेल वगैरह जो भी हमारे इंसेक्ट्स हैं उनसे आप अपने प्लांट्स को बचा के रखें। ये मैंने नेस्कैफ़े की कॉफ़ी लिया, आप ब्रू जो भी चाहें ले सकते हैं। कॉफ़ी में कैफ़ीन की मत कैफ़ीन का तत्व होता है जो कि हमारे प्लांट्स के नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश की कमी को पूरा करता है। यह प्लांट्स की कैल्शियम और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी को कम करता है, कमी को दूर करता है और हमारे प्लांट्स को बड से भर देता है और शाइनी भी कर देता है। नेस्कैफ़े ये सॉरी कॉफ़ी की वजह से हमारे प्लांट्स के जो लीव्स हैं वो बहुत ज़्यादा शाइनी हो जाते हैं, तो उनसे उनमें कोई बीमारी नहीं रहती। जो ये हमारा घोल बनेगा इसको आपने बहुत अच्छी तरह डिल्यूट करना है। जो कॉफ़ी है हमारी, आप थोड़ा सा कॉफ़ी घुलने में ज़्यादा टाइम लेती है, तो आपने बहुत अच्छी तरह इसको ये चाय के पानी में घोल देना और इसकी मात्रा आपने बहुत ही कम रखनी है। जैसे अब हमारे पास ये एक गिलास है पानी का, तो इसमें हम कम से कम बीस गिलास पानी के रखेंगे, तभी हमारी कॉफ़ी जो है हमारे प्लांट्स को अच्छी खुराक देगी, अदरवाइज़ नहीं वो ओवरडोज हो जाएगी। तो इसलिए आप कॉफ़ी की मात्रा थोड़े से कम रखें। तो और एक बात मैं यहाँ पे और बताऊँ आपको, जो ये हमारा घोल बना है और इसमें हम पानी तकरीबन पंद्रह लीटर बीस लीटर पानी मिला देंगे, वो हम अपने प्लांट्स को देते हैं। तो मेरे जो कई व्यूवर्स पूछते हैं कि हमारे यहाँ मॉस्किटो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, मॉस्किटोज़ का लार्वा हो जाता है, वो ये चीज़ है वो मॉस्किटो का लार्वा ख़त्म करती है, स्नेल को ख़त्म करती है, बग्स के जो भी लार्वा है इससे वो सभी ख़त्म हो जाते हैं। ये एक फर्टिलाइज़र भी बन गया और हमारा पेस्टिसाइड भी बन गया है। इसे आप तकरीबन अपने प्लांट्स में पंद्रह बीस दिन के बाद आप इसको ज़रूर यूज़ करें, सभी प्लांट्स में, फ्लावरिंग वाले भी और फ्रूटिंग वाले भी प्लांट्स में।
ये चाय और कॉफ़ी का जो हमारा पानी था वो हमारे एक गिलास के करीब हो गया। उसमें मैंने तकरीबन बारह पंद्रह लीटर के करीब मैंने पानी ले लिया है। इसमें जितनी आप ज़्यादा मात्रा रखेंगे, यानी आप कॉफ़ी को जितना भी पतला कर लेंगे उतना ही हमारे प्लांट्स को वो फ़ायदा देगा। इसको आपने स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी बना के नहीं देना प्लांट्स में। आप देखेंगे सिर्फ ऐसा रंग ही चेंज हुआ है, बिल्कुल कॉपर शेड का कलर बन गया है। ये हम अपने प्लांट्स में, सभी प्लांट्स में मैं दे दूंगी। और एक एक और बात मैं यहाँ पे आपको बता दूं, हमेशा जब भी आप प्लांट्स में कोई भी फर्टिलाइज़र देते हैं तो उससे पहले आप उसकी गुड़ाई कर दें। एक दिन पहले आप गुड़ाई करते हैं तो बेस्ट है, क्योंकि उसमें आ, हवा का सर्कुलेशन बन जाता है और हमारे प्लांट्स को जो ये हम फर्टिलाइज़र देते हैं वो डायरेक्ट उसकी रूट्स में पहुंचता है, तो वो ज़्यादा फ़ायदा करता है। अगर हम ठोस देते हैं उसको, सॉलिड देते हैं, तो वो हमारा तकरीबन ढाई या तीन मंथ के अंदर वो रूट्स के पास पहुंचता है। इतना फ़र्क पड़ जाता है अगर हम लिक्विड देते हैं और गुड़ाई करते हैं। गुड़ाई ज़रूर करें आप प्लांट्स की। आप इस प्लांट्स की पत्तों की शाइनिंग देख रहे हैं, मैंने तकरीबन पिछले पंद्रह दिन पहले इसको दिया था, तो आप देख रहे हैं पत्ते बिल्कुल शाइनिंग वाले हैं और मिली बग्स का भी अटैक नहीं है। और इसको आप, मैंने गुड़ाई कर दी थी, इसको आप पूरा वाटर ऐसे दें जैसे हम वैसे आम पानी देते हैं, उस दिन आप यही पानी दें सभी प्लांट्स को। और तकरीबन मेरे हिसाब से आप शाम के समय पानी दें, सुबह मॉर्निंग में सूरज की किरणें बहुत जल्दी निकल जाती हैं, तो आप शाम को देंगे तो वो सारी रात में अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगा प्लांट हमारा। तो आप देखेंगे। और इसके बाद मैं आपको update के साथ रिजल्ट दिखाती हूँ कि इसने क्या रिजल्ट दिया है। मैं इस प्लांट ने, गुड़हल के hibiscus के प्लांट ने बहुत अच्छी रिजल्ट दिया है जो मैंने इसमें डाला था फर्टिलाइज़र चाय और कॉफ़ी का। आप देख रहे हैं फ्लावरिंग बहुत अच्छी हुई है। वैसे मैं आपको ये बता दूं, गुड़हल का जो प्लांट है, फूल है, वो एक दिन के लिए रहता है। आज मैंने बहुत से फूल निकाले इसके, बहुत से फूल निकाल दिए। और ये अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये buds से भरा हुआ है। अगर मैं इसके buds गिनने लगूँ तो बहुत ही ज़्यादा buds हैं। ये आप देखेंगे, ये बिल्कुल buds से भरा हुआ है।
आप इस वेस्ट चीज़ को आप कभी मत फेंकें और अपने प्लांट्स को आप पूरी अच्छी खुराक दें ताकि हमारे प्लांट्स खुश रहें और हमारी वेस्ट चीज़ भी संभल जाए। तो इसके लिए आप मेरे कमेंट बॉक्स में आके मुझसे अपनी बात शेयर करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और शेयर और लाइक का बटन भी दबा दिया करें। आ, किसी और नई जानकारी के साथ मैं फिर आऊँगी आपके समक्ष। इसके लिए thanks.